भविष्य का जज हमारे सामने बैठी हुई हैं। थोड़ा टोपी ऐसे कर लीजिएगा।
आगे।
They are just taking money, they are taking salary, but
मुझे स्पेस साइंटिस्ट बनना है।
स्पेस साइंटिस्ट। दोस्तों, मैं आ चुका हूँ गोयला डेयरी दिल्ली के श्रीवास्तव परिवार के यहाँ और मैं आप लोगों को श्रीवास्तव परिवार के बच्चों से मिलवाने जा रहा हूँ। बड़े पढ़े लिखे बच्चे हैं, सब पढ़ाई लिखाई अभी कर रहे हैं। उनके डेली रूटीन के बारे में बताने वाला हूँ, क्या वो पढ़ते हैं, कैसे पढ़ते हैं, कितना पढ़ते हैं, कैसे मस्ती करते हैं, ये सारी चीज़ों को आपको मैं दिखाने वाला हूँ, बताने वाला हूँ। और आप देख सकते हैं मैं बिल्कुल पहुँच गया हूँ और अच्छा गेट खुला हुआ है, मैं नॉक कर रहा हूँ गेट को।
नमस्ते अंकल।
अरे नमस्ते नमस्ते नमस्ते। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे ये सभी लोग बैठे हुए हैं, बच्चा लोग सब जो है। और हाँ नमस्ते नमस्ते नमस्ते। तो और बैठो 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 तुम लोग बैठो, कोई नहीं बैठो। अरे हाँ बिल्कुल आप लोग बिल्कुल देख सकते हैं ये बच्चे हैं। और सब कहाँ गए? अरे आ जाओ आदित्य, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। तो आज मैं इन बच्चों के साथ बात करने वाला हूँ और काफ़ी कुछ मस्ती भी करने वाला हूँ, सभी से पूछने वाला हूँ कई सवाल, कई स्तर पे कई चीज़ें। कैसे हो बच्चा लोग तुम लोग?
अच्छे हैं।
अच्छा
मैं इन लोगों से बातचीत करने वाला हूँ और काफ़ी कुछ इन लोगों से मैं पूछने वाला हूँ कि कितना मस्ती ये करते हैं, कितना पढ़ाई लिखाई करते हैं, क्या इनका डेली रूटीन होता है, आ, कौन सा सब्जेक्ट इन्हें अच्छा लगता है, कौन सा सब्जेक्ट इन्हें बुरा लगता है, ये इतने सारे सब भाई बहन हैं, कितना लड़ते हैं, कितना पढ़ते हैं, सब कुछ की जानकारी मैं देने वाला हूँ आज इस वीडियो में। आप लोग देखिए, एंजॉय कीजिए। तब कैसे हैं बच्चा लोग?
बढ़िया।
बढ़िया सर बढ़िया।
बढ़िया, पक्का?
यस
तो कैसा चल रहा है आप लोगों का पढ़ाई लिखाई?
सब ठीक
सब ठीक है।
मस्त।
बहुत अच्छा हाँ हाँ जी
सब बढ़िया चल रहा है, पक्का? तब एग्जाम उग्जाम हुआ था या नहीं?
हु, हुआ था।
एग्ज़ाम चल रहे हैं।
तब कितना आया?
फिलहाल मैम ने मार्क्स नहीं बताया, अभी बताएंगी तो मैं भी बता ही दूंगा।
अरे वो मैं भी पढ़ता था तब मैं मार्क्स बताइए ना करती थी, क्या कर
हाँ तो अप्रॉक्स मेरे को उम्मीद है ट्वेंटी प्लस,
ट्वेंटी प्लस मतलब?
मतलब आउट ऑफ थर्टी है ना।
अच्छा, तो आउट ऑफ थर्टी यानी तीस में से बीस मिलेगा, पहले ही मान लिया।
हाँ बीस मिलेगा नहीं, ट्वेंटी प्लस मैं होप कर रहा हूँ।
अच्छा ट्वेंटी प्लस, अच्छा, और अगर कम हो गया तब?
कम हुआ तो और मेहनत करनी पड़ेगी।
अच्छा, और मेहनत करनी पड़ेगी, अगर कम हो गया तो और मेहनत करनी पड़ेगी। क्यों, मम्मी पापा से डंडा उंडा नहीं मिलेगा क्या?
नहीं, डंडे वंडे की बात नहीं है, वैसे मार्क्स ठीक करने के लिए और पढ़ाई में और होने के लिए थोड़ा।
हाँ, बड़ा समझदार लड़का है। मैंने बोला कि भाई आ, मम्मी पापा से डंडे उंडे नहीं मिलेंगे क्या, लपड़ थप्पड़ नहीं मिलेगा क्या? तो बोला कि नहीं, और ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा।
हाँ।
चलो, तुम किस क्लास में पढ़ते हो?
एट्थ में।
एट्थ क्लास में। किस स्कूल में हो?
Saint Mary Dwarka sector nineteen.
अच्छा, सेंट मेरी द्वारका सेक्टर नाइनटीन का ये स्टूडेंट है। क्या नाम है तुम्हारा?
Aditya Srivastava.
Aditya Srivastava. तो आदित्य श्रीवास्तव, कौन सा विषय आप पढ़ते हो ज़्यादा?
मुझे साइंस अच्छा लगता है।
साइंस अच्छा लगता है। क्या क्या मुझे साइंस आता ही नहीं तो मैं दो चार क्वेश्चन पूछ ही देता।
अच्छा ये बताओ तुम तुम किस क्लास में हो?
मैं नाइन्थ में हूँ।
नाइन्थ में हो।
हम्म।
अच्छा क्या पढ़ते हो नाइन्थ में? किस स्कूल में हो?
नाइन्थ में मैं A S S C Dwarka sector twenty two में पढ़ता हूँ।
अच्छा sector twenty two कौन सा स्कूल है?
Humanity A S S C
ये I mean full form बताओ।
full form is Ambedkar school of specialised excellence.
अच्छा ये जो नया स्कूल जो एक्सीलेंस वाला खुला है वो क्या, जो केजरीवाल वाला स्कूल है?
हाँ वही वाला।
अरे वाह अरे वाह तो बड़ा तेज लड़का है तुम भाई। अच्छा तुम किस क्लास में पढ़ती हो?
सर मेरा फर्स्ट सेमेस्टर चल रहा है BSc physical science with chemistry DU से।
अच्छा अच्छा physical science with chemistry DU से। डीयू के किस कॉलेज से हो?
एसएलसी शाहदरा।
अच्छा एसएलसी शहादरा में ये बच्ची पढ़ती है। क्या नाम है बेटा आपका?
श्वेता श्रीवास्तव।
श्वेता श्रीवास्तव। और ये एसएलसी शहादरा। तुम क्या नाम है तुम्हारा?
मैं सुरभि श्रीवास्तव।
सुरभि श्रीवास्तव।
हाँ।
किस क्लास में हो?
मैं अभी graduation second year BCom programme हूँ ड्यूक से।
डीयू से किस कॉलेज से?
भारती कॉलेज।
डीयू के भारती कॉलेज से सुरभि सुरभि ग्रेजुएशन कर रही है। और तुम?
सर मेरा नाम वैसे शालू श्रीवास्तव है और मैंने अपनी एलएलएम कंप्लीट कर ली है और अभी मैं करंटली जुडिशरी के लिए प्रिपेयर कर रही हूँ। वैसे मैं एडवोकेट हूँ।
देखिए ये यानी मेरी बात एक एडवोकेट से हो रही थी। मुझे क्या मालूम कि एडवोकेट थी या क्या, मुझे तो लगा कि जैसे ये सब बच्चे हैं तो वैसे ये भी होगी, एलएलएम ये कर चुकी है। आ, क्या नाम बताया? सालू श्रीवास्तव।
जी शालू
वेरी गुड। तो तुम आ, ऐसे किस चीज़ की प्रिपरेशन कर रही हो? जाहिर सी बात है जज बनने की ख्वाहिश होगी।
जी जुडिशरी की तैयारी कर रही हूँ।
देखिए भाई एक भविष्य का जज हमारे सामने बैठी हुई हैं और बड़ा अदब से अब मुझे बात करना पड़ेगा, कहीं ऐसा ना हो कि मेरे खिलाफ कुछ फैसला उसला दे दे <laughs> जज बनने के बाद। तो जो सबसे बड़ा चीज़ क्या है, अच्छा आप लोग ये बताइए, वाकई ये बड़ा पढ़ा लिखा फैमिली है और एक्चुअली ये जो भी लोग हमारे जो व्यूअर्स हैं जो देख रहे हैं, एक्चुअली ये भी ये चीज़ को जानना चाहते हैं कि आखिरकार वे लोग कैसे पढ़ाई लिखाई करें। आप लोगों का क्या डेली रूटीन है? देखिए आप लोग मतलब दिल्ली के बड़े अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूशंस में पढ़ते हैं, कोई सेंट मेरी में है, कोई एक्सेलेंस में है, कोई भारती कॉलेज में है, और तुमने एलएलएम करा है, तो एक बड़ा अच्छा पढ़ा लिखा सब बच्चा लोग तुम लोग सब बैठे हुए हो।
जी।
मुझे ये बताओ तुम लोग का डेली रूटीन क्या है? बताओ, तुमसे ही शुरुआत करते हैं।
सर मेरा तो डेली रूटीन वही सुबह छः बजे उठना है, फिर मम्मी के साथ थोड़ा किचन में हेल्प करवाना या हाउस होल्ड कोई पेंडिंग वर्क हो गए वो करना। उसके बाद अपने personal works and then court जाना, कोर्ट से आना और उसके बाद फिर वही जुडिशरी की तैयारी में लगना, बस यही है।
Very good, very good, very good.
Thank
देखिए मैं उन लोगों से बिल्कुल कहूँगा जो लोग घर का काम नहीं करते हैं, है ना, लड़कियां हो या लड़के, मैं दोनों के बारे में कहूँगा।
बहुत सारे ऐसे बच्चे जो काम नहीं करते हैं, वो कहते हैं कि मैं पढ़ाई करता हूँ या मैं पढ़ाई करती हूँ तो मैं काम क्यों करूँ। देखिए ये बच्ची जज बनने की तैयारी कर रही है और इसके बावजूद अपनी मम्मी को किचन में हेल्प करती है। ये सही बोल रही है ऐसी बोल रही है?
सही बोल रही हैं।
अच्छा ये सही बोल रही है, हैं?
हाँ अंकल। हाँ सर।
चॉकलेट ला के देती है?
नहीं।
नहीं देती है?
नहीं देती।
तो फ्री में, I mean free में पढ़ाई कर रहा है?
नहीं नहीं करती हैं तो बोलना पड़ेगा सच जो सच है वो छुपता नहीं है।
अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। मैं मैंने कुछ कहा, मैंने कुछ नहीं कहा। अच्छा अब ये देख रहा हूँ, ये कुछ सोच रहा है, लग रहा है गुस्सा रहा है क्या?
नहीं नहीं बस ऐसी ही।
हाँ, तो वो दीदी सही बोल रही है?
हाँ दीदी तो सच कह रही है मुझे सुबह उठाते भी हैं छः बजे लेकिन मैं उठता नहीं हूँ।
अरे वाह, तो बहुत बहुत ही तो आइडियल सिस्टर है।
लेकिन ये उठता नहीं है बहुत।
हाँ।
फिर गुस्सा भी बहुत आता है।
हाँ तो मतलब या अच्छा गुस्सा आता है किसको इसे?
हाँ, हमें भी आता है कि उठता नहीं है।
नहीं मुझे मतलब सुबह उठ
ये लग रहा है थोड़ा गुस्सैल टाइप का लग रहा है क्या? <laughs> हैं?
नहीं नहीं ऐसी कोई बात ऐसी कोई बात नहीं है।
हैं? अच्छा ऐसी कोई बात नहीं, तो कैसी कोई बात है बताओ।
एकदम कू एकदम कूल माइंडेड हूँ मैं।
अच्छा कूल माइंडेड है तेरी के, क्या बात है, कूल माइंडेड। सही बोल रहा है गलत बोल रहा है?
वैसे तो सही नहीं है।
अच्छा सही नहीं है। <laughs> क्यों सही नहीं है भाई?
बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता है इसको इसको थोड़ा सा तंग करो तो जल्दी गुस्सा आ जाता है।
ये आ, सही है बोला। एक्चुअली जो लोग ज़्यादा गुस्से होते हैं वो खुद को कूले माइंडेड बताइए करते हैं, ये सही बात है ना? मतलब मेरा जो ऑब्जर्वेशन है सही है, हैं? बाकी तो देखो जज यहाँ पे बैठी हुई है, ये बिल्कुल बता देगी, है ना? अभी वकील है फिर तो जज बनना ही है। अच्छा तो ये बताओ तुम लोग, देखो इन्होंने तो सालू ने अपना बताया, तुम बताओ तुम्हारा क्या डेली रूटीन है?
अ, मेरा डेली रूटीन वही है सुबह साढ़े छः से सात बजे के बीच में कभी भी उठना फिर थोड़ा सा घर का काम करना फिर कॉलेज के लिए निकल जाना फिर कॉलेज से आना फिर वही पढ़ना लिखना फिर सो जाना।
अच्छा पढ़ना लिखना कितना घंटा पढ़ती है?
वही मैं अप्रॉक्स दो तीन घंटे।
दो तीन घंटे?
हाँ।
दो तीन घंटे सेल्फ Study करती है क्या?
Self study.
अच्छा तुम्हें लाइफ में क्या बनना है, क्या है तुम्हारा I mean aim of life क्या है?
वैसे तो गवर्नमेंट एग्ज़ाम बैंकिंग क्लियर करनी थी।
अच्छा बैंकिंग क्लियर करना है, इसको इसे बैंक में जाना है, जाहिर सी बात है बैंक पीओ में जाना है, बैंक पीओ की तैयारी करनी है, माने बैंक पीओ बनना है तुम्हें, है ना? तो उसके लिए दो तीन घंटा ज़्यादा है या कम है?
अभी तो कम ही है।
अच्छा अभी कम है।
<laughs> इसके लिए तो किसी भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम के लिए बहुत ही ज़्यादा पढ़ाई चाहिए थी।
अच्छा वेरी गुड वेरी गुड, बहुत अच्छा बहुत अच्छा। ऑनेस्टली तुमने स्वीकार किया कि दो तीन घंटा कम है और मुझे ये लगता है कि और ज़्यादा पढ़ना चाहिए। तुम बताओ तुम्हारा डेली रूटीन क्या है?
सर मेरा मैं तो सुबह साढ़े छः बजे तक उठ जाती हूँ फिर मेरी अर्लीस्ट जो क्लास होती है वो साढ़े आठ की होती है।
ठीक ठीक,
फिर साढ़े आठ से क्लास लेती हूँ और लेटेस्ट जो मैं घर आती हूँ वो साढ़े छः आती हूँ शाम में।
बिल्कुल।
फिर थोड़ा रेस्ट करके फिर पढ़ाई करती हूँ।
अच्छा रेस्ट करके पढ़ाई करती है, कितना घंटा, कितना घंटा?
हाँ सो भी जाती हूँ। अब पढ़ाई का पता नहीं मतलब जब मूड होता है तो ज़्यादा कर लेती हूँ नहीं तो फिर जल्दी भी सो जाती हूँ। तीन चार घंटे पढ़ लेती हूँ।
अच्छा तीन चार घंटे पढ़ लेती हो, वेरी गुड वेरी गुड।
आप बताइए।
अ, मैं सुबह सवा छः साढ़े छः उठता हूँ then
अच्छा ये थोड़ा टोपी ऐसे कर लीजिएगा।
आगे? ठीक है।
अच्छा हाँ बोलिए आप।
मैं सुबह सवा छः
मतलब अच्छा ऐसे अगर हम टोपी पहनेंगे तो दिक्कत हो जाएगा। नहीं नहीं ठीक है ठीक है मैं कुछ कह नहीं रहा हूँ। हाँ बोलिए आगे।
मैं सुबह सवा छः या साढ़े छः उठ जाता हूँ then
हाँ ये तो देवानंद स्टाइल कर दिया थोड़ा ऐसे अच्छा लगेगा। हाँ बोलिए।
Then school जाने की प्रिपरेशन करता हूँ मतलब सारा ड्रेस वगैरह चेंज करता हूँ then school से आता हूँ मैं सवा तीन बजे के करीब।
अच्छा।
उसके बाद फिर कपड़े चेंज करके धूप में जाता हूँ थोड़ी देर। उसमें पाँच बज जाता है फिर पाँच से सात जो एग्ज़ाम आ रहे होते हैं उसकी प्रिपरेशन करके फिर ट्यूशन जाता हूँ।
तो एग्ज़ाम डेली होता है क्या?
नहीं डेली नहीं मंडे टू मंडे।
अच्छा मंडे टू मंडे जो टेस्ट होता है।
हाँ।
अच्छा वीकली टेस्ट। तो वीकली टेस्ट बोलो ना एग्ज़ाम देके डरा क्यों रहे हो?
हाँ वीकली टेस्ट।
हाँ बोलो आगे बोलो।
हाँ वही। तो फिर ट्यूशन से आके फिर खाना पीना खा के सो जाता हूँ।
अच्छा खाना पीना खा के फिर सो जाते हैं। आप बताओ आशीष नाम है आपका?
हाँ।
नाम मैं किसी का नहीं बोलता आगे बोलो हाँ।
मेरा डेली रूटीन ये है कि मैं सात बजे तक उठ जाता हूँ।
हम्म।
सात बजे से फिर आठ बजे का स्कूल रहता है तो उसके बाद स्कूल चला जाता हूँ। फिर साढ़े तीन चार बजे तक घर आता हूँ। फिर थोड़ी देर रेस्ट करता हूँ वन आवर के आसपास। फिर उसके बाद मैं थोड़ी देर खेलता हूँ वन आवर टू आवर इतना जितना खेलना रहता है। उसके बाद थोड़ा बहुत थोड़ा पढ़ाई करता हूँ। उसके बाद थोड़ा सा सोशल मीडिया पे भी रहता हूँ यूट्यूब वगैरह।
अच्छा सोशल मीडिया पे भी रहते हैं। अच्छा किस पे हो? फेसबुक पे है अकाउंट?
नहीं नहीं इस पे नहीं यूट्यूब वगैरह बस बस यूट्यूब।
तो यूट्यूब पे और इंस्टा पे नहीं बनाया है?
नहीं नहीं इंस्टा
ये सही बोला है गलत?
सही कह रहा है।
इंस्टाग्राम पे नहीं बनाया है?
नहीं इंस्टाग्राम वगैरह पे नहीं।
हैं? अच्छा ठीक है। और?
फिर फिर
हम्म। अच्छा तुम बनाया कि नहीं इंस्टाग्राम पे?
नहीं मैं तो सिर्फ यूट्यूब से मतलब रखता हूँ और व्हाट्सएप।
अच्छा यूट्यूब से यूट्यूब में क्या देखते हो?
यूट्यूब पे मैं स्पेस फैक्ट्स वगैरह देखता हूँ।
अच्छा वेरी गुड हाँ।
फिर उसके बाद जैसे सात आठ बजे से फिर अपने सेल्फ Study करने लग जाता हूँ और स्कूल का काम जितना रहता है। फिर सो जाना ग्यारह साढ़े ग्यारह तक।
अच्छा। अच्छा ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे तक तुम सो जाते हो। अच्छा तुम दोनों ज़्यादा पढ़ते हो या ये तीनों ज़्यादा पढ़ती हैं?
हम दोनों का कंबाइन करके बोलेंगे तो हम दोनों का कंबाइन करके बोलेंगे तब भी ये ज़्यादा पढ़ती हैं।
नहीं हाँ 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 हाँ। अच्छा ये तभी ज़्यादा पढ़ती हैं। <laughs> मैं अपने व्यूअर्स को बताना चाहूँगा एक्चुअली ये सही बात है। लड़कियाँ ज़्यादा लायक होती हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि लड़के नालायक होते हैं लेकिन लड़कियाँ ज़्यादा लायक होती हैं। देखिए अभी ये लड़कियाँ बता रही थी कि जो ये लोग I mean kitchen में भी मम्मी को हेल्प कर देती हैं। तुम किचन में मम्मी को हेल्प करते हो?
हाँ हाँ बर्तन वगैरह हाँ रोटी बनाने आता है।
रोटी बनाने आता है? मैं आटा मंगवाऊँ यहाँ पे बेल के दिखाओगे?
हाँ बन अभी बन बेल देता हूँ पक्का।
पक्का? आता है इसको रोटी बनाने?
झूठ कह रहे हैं। मैंने
अरे
ये झूठ कह
मैं
वाह।
रहा है। ये सीक्रेट खोल रहा है तुम्हारा देख लो।
नहीं नहीं सही है दीदी से पूछो।
मैं मैंने तो आज तक देखा नहीं है।
दीदी दीदी ने देखा है दीदी।
अच्छा तुमने नहीं देखा है पक्का?
लेकिन मैंने हाँ दो बार मैंने आटा गूंदा है किसी से भी पूछ सकते हो हाँ।
अच्छा आटा गूंदा है?
मैं मेरे को आटा गूंदने भी आता है।
पक्का?
पक्का।
मैंने
ये सही बोल रहा है ये?
हाँ, और इसे रोटी बनाने भी आती है।
अच्छा इसे रोटी बनाने अच्छा। तो, तो, तो भाई है कि दुश्मन है
मैंने तो देखा नहीं है।
अच्छा तुमने नहीं देखा ये घर में रहते हो देखे भी नहीं?
अच्छा ठीक है ठीक है, कोई बात नहीं, नहीं देखा होगा। अच्छा ये बिल्कुल सही बोल रहा है, ये रोटी बनाता है। अच्छा लास्ट बार कब रोटी बनाया था?
लास्ट बार बनाया होगा मैंने तीन चार महीने पहले जब मेरे को
अच्छा मैं तुम्हारे आज तुम्हारे यहाँ आया हूँ, रोटी खिलाएगा बना के?
आप बोलोगे तो खिला दूँगा।
अरे वाह क्या बात है, गोल गोल रोटी बनाते हो, कैसे बनाते हो?
अब वो किसी देश का नक्शा बन जाए वो अलग बात है, बस बन जाता
अच्छा <laughs> रोटी में नक्शा भी बना देते हो, है ना? वेरी गुड वेरी गुड। अच्छा ये बताओ कि तुम लोग बताओ गर्ल्स की तुम लोग सोशल मीडिया पे एक्टिव रहते हो?
हाँ सोशल मीडिया पे यूट्यूब है, इंस्टा है, व्हाट्सएप है, बट इंस्टाग्राम मैं बहुत ज़्यादा नहीं चलाती। अ, दिन में कभी एक बार खोल लिया या दो या तीन दिन में भी एक बार ओपन होता है, अदरवाइज़ नहीं।
हम्म
यूट्यूब से मेरा ज़्यादा रहता है क्योंकि वहाँ पे एजुकेशन भी है, फिर थोड़ा माइंड डिस्ट्रैक्ट करने के लिए थोड़ा सा सॉन्ग्स है।
बिल्कुल, आप लोगों को भी चाहिए जो इंस्टा में टाइम को बर्बाद करते रहते हैं। देखिए एक्चुअली ये जो पर्पस है क्या है, ये जो इस तरीके का जो मैं वार्तालाप कर रहा हूँ इन लोगों से, जो मैं बातचीत कर रहा हूँ, एक्चुअली मैं ये दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि बच्चों को ये कोई ज़रूरी नहीं कि दिन भर पढ़ते ही रहना चाहिए, है ना, अन्य मस्ती भी करना चाहिए। अब जैसे ये रोटी बना लेता है, है ना, तो ये क्या है, एक प्रकार का ठीक है, ये एक मतलब मैं कह सकता हूँ कि एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी है, एक गुण है, एक स्किल ले रहा है। तुमने अपना कुछ स्किल नहीं बताया, खाली टोपी का स्किल बता रहा है, कभी इधर कभी उधर।
स्किल मुझे मुझे स्केच बनाना, ड्राइंग करना बहुत अच्छा लगता
अरे वाह, देखिए एक इसको स्केचेस बनाने आते हैं, ड्राइंग करने आते हैं। ये अच्छा ड्राइंग बनाता है, मेरा बना लेगा ड्राइंग?
है। आपका बना दूँगा लेकिन लेकिन टाइम लगेगा।
पक्का? टाइम लगा क्यों, मैं मोटा हूँ इसलिए?
हाँ। नहीं नहीं आपकी आपकी फ़ोटो भी नहीं हो और स्केच में उतना मतलब ड्रॉ करना अच्छा लगता है एकदम परफेक्ट नहीं होना।
<laughs> अच्छा, मतलब ड्रॉ करना अच्छा लगता है। तो जो चीज़ें क्या है कि मैं ये नहीं कहता हूँ कि हाँ सोशल मीडिया पे आप टाइम स्पेंड, देखिए सब पढ़ने लिखने वाले बच्चे हैं और इन्होंने अपने जो कुछ भी इन्होंने बताया है तो वास्तव में दिल्ली के अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूशंस में लोग पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं। इसके बावजूद भी ये लोग जाहिर है सोशल मीडिया पे रहते ही रहते हैं, थोड़ा बहुत रहते हैं, तो ये कोई बुराई नहीं है, है ना। यहाँ मेन चीज़ क्या है, पढ़ना है। एक को जज बनना है, एक को I mean bank PO बनना है। तुमने नहीं बताया।
सर वैसे तो मेरे को मेडिकल फील्ड में जाना था, तो अभी मैं उसके साइड बाय साइड प्रिपरेशन कर रही हूँ।
अच्छा, तुम मेडिकल की अब तैयारी कर रही हो, वेरी गुड।
हाँ, और बीएससी में अभी मैं स्कोप भी और ढूंढ रही हूँ क्योंकि अभी अभी शुरू किया है तो मुझे इतना आइडिया नहीं है कि इसमें स्कोप और क्या है।
बिल्कुल बिल्कुल सही है। इन्हें ये मेडिकल की प्रिपरेशन कर रही है और इन्हें मेडिकल फील्ड में ही जाना है, तो जाहिर सी बात है कि सब इतने अच्छे सब पढ़ाकू सब बच्चे हो। अच्छा ये बताओ, ये तुम लोग बताओ गर्ल्स की, ये दोनों ज़्यादा पढ़ते हैं या तुम तीनों ज़्यादा पढ़ते हो?
सर हम ही तीनों ज़्यादा पढ़ते हैं।
तुम ही ज़्यादा पढ़ते हो। अच्छा अ, सही बात है ये।
बिल्कुल।
कहने के लिए बात तो सही है अब बात तो सही है बट अब बोले कैसे?
चुप क्यों हो गए? मैंने कहने के लिए क्या मतलब हुआ? क्यों?
हम हमारी बेइज्जती हो रही है तो।
अरे बेइज्जती हो रही हुई कैमरा पे हो तेरी के। तो बड़ा दिक्कत हो जाएगा।
हाँ।
हाँ, घर से निकलना मुश्किल हो जाएगा।
नहीं नहीं घर से तो लिख लूँगा।
अच्छा घर से निकल जाओगे?
अब प्रैक्टिस करेंगे कि और अपने स्टडिंग our को बढ़ाए।
देखिए बिल्कुल बिल्कुल मैं समझ गया। देखिए जो भी एक जो बच्चे होते हैं दिल के बड़ा सच्चे होते हैं ना? तो अगर कोई बच्चा अपने फॉल्ट को एडमिट कर लेता है है ना कि नहीं मेरे अंदर ये फॉल्ट है and I will improve it मैं इसे अच्छा कर लूँगा तो ये ये अपने आप में जो है कि बहुत अच्छी बात है। इस बच्चे ने क्या किया इसने इस चीज़ को एडमिट किया कि जो इनकी दीदियाँ हैं है ना ये सब ज़्यादा पढ़ती हैं। अब देखता हूँ मैं इससे पूछ करके ये एक्सेप्ट करता है कि नहीं हाँ।
हाँ वैसे है तो सच्चाई दीदी लोग ज़्यादा पढ़ाई करते हैं और वैसे भी मेरे को सच्ची सच्ची बोलूँ तो मुझे स्पोर्ट्स में ज़्यादा इंटरेस्ट है स्पेशली फुटबॉल में।
हाँ। भाई ने अपना इंटरेस्ट <laughs> बता दिया और जिलेबी की तरफ़ घूम घूम के बोला कि हाँ वो तो सही है सही कह रही हैं दीदियाँ। तुम डायरेक्ट ही बोल सकते कि दीदी सही बोल रही है।
हाँ मैंने बोला था दीदी सच कह
अच्छा ठीक है ठीक है। तो तुम्हें स्पोर्ट्स में है विराट कोहली बनना है।
हाँ स्पोर्ट्स में विराट कोहली नहीं फुटबॉल अच्छा लगता है।
अच्छा तो फुटबॉल कोई बढ़िया फुटबॉलर का नाम बताओ।
हाँ। Cristiano Ronaldo Messi.
क्या बात है भाई बहुत अच्छा। हाँ पक्का क्या? कुछ बोल रहा है।
क्या? मैं बोल रहा मैं पूछ रहा था सुनील छेत्री को भी तो पसंद करना चाहिए।
Sunil Sunil Chhetri.
अच्छा क्यों?
वो India Indian footballer third most goals हैं उसके पूरे वर्ल्ड में और उस
क्या बात है अरे बड़ा सब एकदम सब अवेयर लोग हैं बच्चे लोग। हाँ हाँ बोलो बोलो बोलो।
और जैसे कि हम अपने देश के फुटबॉलर को सपोर्ट नहीं करेगा तो कौन दूसरे देश का करेगा?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल अपने देश देखो राष्ट्रवाद की हवा चल रही है देश में तो ज़रूरी है कि अपना बिल्कुल सही बात है ये सब चीज़ें ज़रूरी है है ना? ये सब चीज़ें बिल्कुल जो है कि ज़रूरी है। अच्छा मूवी वूवी देखते हो?
हाँ।
लास्ट बार कौन सा देखा था?
लास्ट अभी पहले देखा था नो वे होम पूरी मूवी जो देखी मैंने नो वे होम देखी है स्पाइडरमैन नो वे होम।
अच्छा हॉलीवुड देखते हो का?
नहीं हॉलीवुड बॉलीवुड दोनों देख बॉलीवुड तो मैंने याद नहीं लास्ट कौन सा।
बॉलीवुड बता हमको हॉलीवुड ना समझ में आता है। उत्तरी के इसमें राष्ट्रवाद नहीं है बॉलीवुड में।
राष्ट्रवाद है बट उनकी मूवीज तो अच्छी होनी चाहिए ना।
हाँ देखिए भाई ये अगर मैं ये बहुत सही बात इन्होंने बताया देखो एक बच्चे को समझ है मुश्किल से तेरह साल का ये लड़का होगा इसको ये बात का समझ है कि हमारे बॉलीवुड वाले बहुत अच्छा मूवी नहीं बनाते हैं है ना? हॉलीवुड वाले वाकई अच्छा बनाते हैं मैं भी कहूँगा। अच्छा साउथ वाला पसंद नहीं आता है साउथ इंडिया वाला?
वो भी अच्छे लगते हैं।
देखिए यानी बॉलीवुड से ज़्यादा इनको साउथ इंडियन मूवी ज़्यादा अच्छा लगता है मुझे भी अच्छा लगता है अब लगने लगा है तुम्हें कौन सा अच्छा लगता है?
मुझे भी मतलब मुझे हॉलीवुड मूवीज़ ज़्यादा अच्छी लगती है बट रिसेंट मैंने बॉलीवुड ब्रह्मास्त्र देखी थी वही पूरी मूवी।
अच्छा, बॉलीवुड ब्रह्मास्त्र देखा था, हाँ?
हाँ।
अच्छा, अब भोजपुरी नहीं देखते?
भोजपुरी मेरे को समझ आएगी तो ही देखूंगा।
ओ तेरी के <laughs> भोजपुरी समझ में नहीं आता?
मतलब आती है थोड़ी बहुत तो वैसे एकदम फ्रीक्वेंटली नहीं।
कोई बात नहीं, एक्चुअली ये सब बच्चे सब दिल्ली में रहने वाले लोग हैं, तो जाहिर सी बात है कि जो एक कल्चर होता है, जो हमारे यूपी बिहार का कल्चर से थोड़ा सा कटे हुए हैं, कटे हुए हैं, तो ये अच्छी बात है बुरी बात है?
हम्म। वैसे अच्छी बात तो नहीं है क्योंकि अपनी मदर लैंग्वेज भी आनी चाहिए मदर टंग।
हाँ। अच्छा, मदर टंग आनी चाहिए।
हाँ तो अब मैं बिहार का हूँ तो ऑफ कोर्स मेरे को भोजपुरी आनी चाहिए बट हाँ।
क्या बात है भाई, बी एस एकदम मतलब नौ तोप की सलामी मैं दूंगा। बच्चे ने जो सब आप आप लोग देख सकते हैं कि अगर बच्चा है, गलतियां ठीक है, वो चीज़ को हम भी समझते हैं। हालांकि अगर भोजपुरी ये नहीं जानता है तो ये कोई अपराध नहीं है, लेकिन अगर नहीं जानता है तो इस बात को ये खुद कह रहा है कि नहीं भाई आ, मुझे आनी चाहिए थी। ये जो स्वीकारना हुआ, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात हुई। तो मुझे यही लगता है कि आ, मतलब स्वीकारने की क्षमता बड़े बड़े लोगों में भी नहीं होती, लेकिन बच्चों में होती है। अच्छा, आप लोगों को भोजपुरी बोलने आती है?
आ, नहीं भोजपुरी इतनी अच्छी तो नहीं आती है बट हाँ समझ आ जाती है थोड़ी बहुत मतलब प्रॉपर नहीं आती है।
भाई
अच्छा, प्रॉपर नहीं आती, मतलब आ जाती है, समझने आता है, बोलना नहीं आता है।
हाँ। हाँ हाँ बोलना नहीं आता है।
अच्छा, बोलना नहीं आता है, तो कभी सीखने का प्रयत्न नहीं किया आप लोगों ने?
अ, मम्मी से हो जाता है कभी कभी ट्राई करती हूँ तो कुछ गलत ही निकल जाता है जैसे रिस्पेक्ट हाँ तो
अच्छा, तो मम्मी हंस देती होंगी, है ना? <laughs> लैंग्वेज में क्या है कि अगर आ, आ, मतलब <coughs> कोई गलत अगर हो गया लैंग्वेज में, तो जब बड़े लोग हंस देते हैं तो बच्चा लोग डिसहार्टेंड हो जाता है, है ना?
नहीं वो बात नहीं है जैसे अ, कभी क्या होता है हम भोजपुरी कभी बोलते हैं ट्राई करते हैं तो जैसे रिस्पेक्ट भोजपुरी में भी एक होती है बिल्कुल होती है।
अच्छा, हाँ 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 बिल्कुल।
तो अगर मैं कभी ट्राई करती हूँ तो वो जो टर्म होता है भोजपुरी में वो जैसे हम एज के होते हैं वो टर्म निकलता है तो वो मुझे भी हंसी आती है सुनने वालों को भी आती है तो फिर लगता है नहीं हाँ हाँ तो फिर लगता है कि नहीं रहने देते हैं किसी और के सामने ट्राई किया तो उनकी इंसल्ट होगी तो छोड़ देते हैं।
हम्म, वो जो टेक्निकलिटीज होता है उसका गैप हो जाता है, तुम ये कहना चाह रही है ना? हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल। तुम लोगों को आता है भोजपुरी बोलने?
नहीं सर, समझ आती है बस।
अच्छा, समझ में आता है, बोलना नहीं आता। कोई बात नहीं, अगर भोजपुरी नहीं बोलना तो कोई अपराध वाली बात नहीं है, लेकिन कभी भी ऐसा हो तो जरूर इसको ट्राई करना करना मतलब कोई और ऐसा ये नहीं है। दिल्ली में जो एजुकेशन है उसके बारे में तुम्हें क्या लगता है कि वास्तव में ये यूजफुल है या बस एक आ, मतलब ऐसे ही है?
सर कंपेयर करें अगर पहले के टाइम पीरियड से तो अभी एजुकेशन वैसा नहीं रहा जैसा होना चाहिए। बट ये है कि हाँ डेवलपमेंट हुई है इंस्टीट्यूशंस में डेवलपमेंट हो रही है स्कूल्स में डेवलपमेंट हो रही है। तो I think कि इसकी क्वालिटी जो है वो पहले जैसी नहीं रही है एजुकेशन में।
हम्म हम्म।
तो I think कि इसको डेवलप करने की ज़्यादा ज़रूरत है।
इसे डेवलप करने की ज़्यादा ज़रूरत है। सही इस बच्ची ने बताया कि जो अभी जो है इसे डेवलप करने की ज़्यादा ज़रूरत, बिल्डिंगें तो बन गई हैं, है ना, बेंच कुर्सी वगैरह बहुत सारा एसी स्मार्ट क्लास सब हो गया है, लेकिन अच्छे टीचर्स की बहाली हो, ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है।
जी। हम्म जी जी। करेक्ट। अभी जैसे आ, मैंने मैंने खुद काफ़ी जगह भी मैंने ट्राई किया।
हाँ। हम्म, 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 हम्म,
मैंने अभी टेम्प्रेरी सोचा कि मैं ट्राई करती हूँ इंस्टीट्यूशंस में, बट इंस्टीट्यूशंस हैं, टीचर्स अवेलेबल नहीं हैं, और जो टीचर्स हैं वो पढ़ाने लायक नहीं हैं।
हम्म, पढ़ाने लायक नहीं है,
तो वो they are just taking money, they are taking salary, but उनके पास वो क्वालिटी नहीं है पढ़ाने की। क्योंकि मैंने खुद जब लॉ किया था तो उस इंस्टीट्यूशन में जो पढ़ाने वाले थे वो उस लेवल पे नहीं पढ़ाते थे जो जैसा उन्हें पढ़ाना चाहिए।
क्वालिटी नहीं, बिल्कुल बिल्कुल।
तो जो हमने किया वो सेल्फ Study से किया।
आप लोग देखिए एक बहुत देखिए हम लोग ये और बात है कि थोड़ा हंसी मजाक मस्ती भी कर रहे थे, लेकिन इस बच्ची ने एक बहुत इम्पोर्टेंट सवाल उठाया है और मैं समझता हूँ कि ये जो भी लोग हैं उनको ये सोचना पड़ेगा कि आखिरकार बिल्डिंगें तो बन गई है ना, बेंच कुर्सी बहुत सारा इंफ्रास्ट्रक्चर तो आ गया, लेकिन टीचर नहीं आए, यानी फैकल्टी जो है कि फैकल्टी नहीं बढ़िया है, तो भाई बच्चों को पढ़ाएगा कौन? टेबल कुर्सी तो पढ़ाएगा नहीं, है ना, एसी तो पढ़ाएगा नहीं, पढ़ाएंगे तो टीचर ही। तो मतलब ये एक ज़रूरी है और सरकार के सरकार को जो है कि इस बारे में अवगत कराना चाहिए और एक आम नागरिक होने के नाते ये हमारा भी कर्तव्य होता है कि इन चीज़ों का हमें मांग रखना चाहिए सरकार के पास। अच्छा, ये चीज़ें हैं, बड़ा हम लोग गंभीर हो गए थे चूँकि जब हाँ बिल्कुल, चूँकि ये अपने आप में एक बहुत बड़ा इशू है भाई, आप लोग पढ़ने लिखने वाले बच्चे हैं, है ना, आप लोग देश के भविष्य हैं और जाहिर सी बात है कि अगर आप लोगों को अच्छा टीचर ना मिले तो फिर दिक्कत वाली बात होगी, है ना। आपके कॉलेज में अच्छे टीचर हैं?
अब का काफ़ी अच्छे भी हैं, काफ़ी वो भी हैं, सिर्फ जो सैलरी लेने के लिए आते हैं, पढ़ाते लिखाते नहीं हैं, चले जाते हैं अपना, क्लासेस कैंसिल कर देना।
अच्छा, बिल्कुल। हम्म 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 हम्म। तो जो आपके यहाँ टीचर्स हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी के जो कॉलेजेस में, जो भारती कॉलेज में, तो ये सब परमानेंट हैं या एडहॉक वाले हैं?
परमानेंट है।
सर सारे टीचर्स परमानेंट हैं?
हाँ, मतलब सारे नहीं है, काफ़ी मतलब मोस्ट ऑफ द परमानेंट है, अ, जो कुछ गेस्ट टीचर्स भी हैं।
अच्छा, गेस्ट टीचर्स भी हैं, यानी गेस्ट टीचर के भरोसे दिल्ली यूनिवर्सिटी को चलाया जा रहा है, बहुत बड़ा सवाल है।
सर मेरे तो सारे टीचर्स अच्छे हैं, एक बस एक सब्जेक्ट के टीचर हैं वो उतना अच्छा नहीं पढ़ाते, लेकिन बाकी सारे अच्छे हैं और परमानेंट टीचर्स हैं सारे प्रोफेसर्स।
अच्छा, परमानेंट टीचर्स हैं। चलिए ठीक है, आपका कॉलेज काफ़ी, इसका मतलब कि मन भाग्यशाली है जहाँ परमानेंट कॉलेज है। चलिए ये एक कभी और दिन इस पे हम करेंगे हम लोग, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि एजुकेशन सही ढंग से मिलना चाहिए, टीचर्स जो है कि सही ढंग से मिलना चाहिए। आपका तो बहुत बढ़िया स्कूल है, तो जाहिर सी बात है कि बढ़िया बढ़िया टीचर होंगे।
हाँ, टीचर्स तो अच्छे हैं, लेकिन मैंने एक और चीज़ नोटिस की है कि जितने भी स्ट्रिक्ट टीचर्स होते हैं उनकी स्पेशली टीचिंग अच्छी होती है।
हम्म। अच्छा, देखो ये बड़ा बढ़िया बात लड़का बताया कि जो स्ट्रिक्ट टीचर होते हैं, जाहिर है उनका जो टीचिंग स्टाइल होता है वो बड़ा एकदम अच्छा होता है।
एंड।
चलिए देखिए भाई, आप तो दिल्ली के बहुत अच्छे स्कूल में पढ़ते हैं और यहाँ के जो चीफ मिनिस्टर हैं दूसरे राज्यों में ज़्यादा करके बोलते हैं कि हमने क्या नाम है स्कूल का? School of excellence, school of excellence, बहुत चर्चा है इसकी, बताइए आप।
School of
आप देखिए, मैं आप लोगों को बताऊंगा, ये केजरीवाल जी हर राज्य में जा कर के इस स्कूल के बारे में बात करते हैं। और जो हमारे शिक्षा मंत्री जी हैं, क्या नाम है, मनीष सिसोदिया जी, वो पूरे और विदेशों में भी ये लोग जाते हैं और विदेश के लोग भी दिल्ली के स्कूलों के बारे में अध्ययन करते हैं। तो ये उसी स्कूल का ये स्टूडेंट है। हाँ बोलिए जरा, बताइए।
हाँ, वैसे तो मेरे सर मेरे स्कूल में सारे टीचर अच्छे हैं और वैसे कोई ऐसी चीज़ नहीं कि टीचर जैसे पढ़ाते वगैरह नहीं है, बट मेरे सारे टीचर अच्छे से पढ़ाते हैं और जो स्ट्रिक्ट हैं वो भी अच्छे से पढ़ाते हैं और जो कामली पढ़ाते हैं वो भी ठीक है एकदम।
हम्म।
ऐसा को
यानी टीचर्स आप मतलब फैकल्टी आपके यहाँ बढ़िया बढ़िया है सब, चाहे मैंने यानी जो ये चीज़ें सरकार बोलती है वो सही बात है।
हाँ, सारे बढ़िया हैं। सही बात है, सही।
चलिए देखिए, ये लड़का कह रहा है कि जो सरकार बोलती है, जो हमारे शिक्षा मंत्री जी बोलते हैं दिल्ली के, वो सही बोलते हैं। चलिए वो एक अलग चीज़ है, थोड़ा और कुछ चीज़ों को लेता है। अच्छा ये बताओ, तुम्हें ज़्यादा स्पोर्ट्स पसंद है या Study पसंद है?
आ, वै, वैसे देखा जाए तो मेरे को स्पोर्ट्स ज़्यादा पसंद है स्टडीज़ के ऊपर, क्योंकि स्पोर्ट्स में मज़ा आता है।
सही सही बोलना। हम्म। क्या बनना चाहते हो लाइफ में?
मैं तो वैसे तो IAS ऑफिसर बनना चाहता हूँ।
IAS ऑफिसर। बच्चा IAS ऑफिसर बनना चाहता है। आगे बोलो।
IAS ऑफिसर बनना चाहता हूँ तो जैसे रहता है IAS ऑफिसर के लिए पढ़ना चाहिए, वैसे पढ़ना तो चाहिए, बहुत पढ़ना चाहिए, बट आपको एक तरीके से स्पोर्ट्स में भी आपको ठीक रहना चाहिए।
बिल्कुल हम सहमत हैं। विवेकानंद ने कभी कहा था कि आ, मतलब बच्चों को बनाना हो या किसी को ही बनाना हो तो गीता बाद में देना, श्रीमद् भागवत गीता बाद में देना, पहले फुटबॉल उसके हाथ में दो। अब शायद ये जो चीज़ें थी वो किन किस कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने बोला था कहना मुश्किल है, लेकिन बात उन्होंने बहुत सही कहा था कि अगर जो शरीर बढ़िया है, है ना, तभी माइंड भी बढ़िया रहेगा। आपको क्या बनना है?
मुझे स्पेस साइंटिस्ट बनना है।
स्पेस साइंटिस्ट। भविष्य के स्पेस साइंटिस्ट यहाँ पर बैठे हुए हैं और इन्हें स्पेस साइंटिस्ट बनना है। कुछ स्पेस के बारे में कुछ बताइएगा क्या?
स्पेस के बारे में अब है तो मेरे पास बहुत सारे फैक्ट्स, जैसे मैं एक बता देता हूँ जो डार्क मैटर नाम का होता है, वो जो हम जितना भी मैटर हम जानते हैं कि जो स्पेस ऑक्यूपाई करते हैं उसे मैटर कहते हैं, लेकिन हमारे पूरे वर्ल्ड में सिर्फ फाइव परसेंट ही मैटर है, बाकी ninety five percent dark matter है। और ये डार्क मैटर से ही सारे गैलेक्सीज वगैरह बने हैं।
अच्छा, कनाद का नाम जानते हो?
कनाद।
देखिए, ये भी हमारे एजुकेशन सिस्टम का बहुत बड़ा झोल है।
यस।
जिस आदमी ने, जिस ऋषि ने मैटर का पहला परिभाषा दिया था, है ना, और बच्चे हमारे देश के उनके बारे में नहीं जानते हैं। कनाद, घबराइए नहीं, मैं भी नहीं जानता था, मुझे भी मेरे टीचर ने ही बताया था और मुझे तो नाइन्थ में बताया था। आप किस क्लास में?
एट्थ में।
ये एट्थ क्लास में है। मैं नाइन्थ में जाना था कि कनाद कोई ऋषि का नाम है जिन्होंने मैटर को परिभाषित किया था।
तो मैं चाहूँगा और कि ये सब चीज़ों को भी पढ़ाया जाना चाहिए, नए सिलेबस में जो सिलेबस आया है और भी चीज़ों को जोड़ा जाना चाहिए। अच्छा, आप लोग ये बताइए कि बहुत सारी चीज़ें आप लोगों से मैंने बातचीत किया और अलग-अलग स्तर पे सारी चीज़ें हैं। अब तुम लोग मुझे ये बताओ कि इसमें सबसे ज़्यादा लड़ाका कौन है?
दोनों ही हैं।
अच्छा, ये दोनों लड़ाका हैं?
हाँ।
क्या हुआ?
कोई कम नहीं है।
आपस में बहुत लड़ते हैं
अच्छा,
एक दूसरे का पिंच करना अलग रहता है।
और हमसे भी बहुत लड़ते हैं।
अरे ये आपस में लड़ते हैं या आप लोगों से लड़ते हैं?
आपस में।
आपस में भी लड़ते हैं, हमसे भी लड़ते हैं।
नहीं मुझसे कोई नहीं लड़ता।
अच्छा, तुमसे तो वैसे भी नहीं, फैसला तुम सुना देगी। <laughs> भाई ऐसा है, जज लोगों से सब कोई डरता है। IAS IPS भी ना हाथ बांधे खड़े रहते हैं, है ना? वो, वो मतलब IPS को भी ना वो डांट के भगा देता है, कौन? जज। तो वैसे भी ये तो बच्चे हैं तो ऐसे ही डरे रहेंगे। तो आ, तुम लोग हाँ।
नहीं ये लोग ये लोग मुझे सीनियर सिटीजन वाली कैटेगरी में डाल देते हैं कि आप सबसे बड़े हो।
<laughs> अच्छा, सबसे बड़े हो, है ना? तो उसका कुछ एडवांटेज मिलता है? ये लोग कहना वगैरह मानता है ये लोग जो कहती हो कह, अच्छा कह, कहना अच्छा अच्छा
हाँ ये तो है ये तो है। एक बार मैं बोल दिया तो ये नहीं मानता है, ये थोड़ा नानुकर करता है, बाकी तो सारे मान जाते
अच्छा, बड़ा होने का तुम्हें फ़ायदा है या नुकसान है?
आ, बड़े होने का अम, ऐसा कोई ना फ़ायदा ही है ना नुकसान ही है, लेकिन थोड़ा सा फ़ायदा हो जाता है कि इन लोगों से थोड़ी रिस्पेक्ट मिल जाती है मुझे।
अच्छा अच्छा, रिस्पेक्ट मिल जाती है। तो आप लोगों ने देखा किस तरीके से एक जो परिवार है, है ना, जो वैल्यूज़ हैं, पारिवारिक वैल्यूज़ को आप लोगों ने यहाँ पे महसूस किया होगा। भाई बहन में प्यार भी है, भाई बहन में तकरार भी है। और अच्छा, लेकिन मैं एक चीज़ तो भूल ही गया, ये तीनों में कौन ज़्यादा लड़ती है?
ये।
ये ज़्यादा लड़ती है, ये तो बहुत शांत दिख रही है।
Don't जज a book by its cover.
झूठ क्या है
अच्छा, मैं इस पे क्या टिप्पणी करूं? सही बात है, मैं मतलब आ, मैं कहीं गलत तो रीड नहीं कर रहा हूँ ये जो बोला जो?
सर? मतलब सर ऐसा नहीं है, पर ये दोनों ना मेरे को इरिटेट भी सबसे ज़्यादा करते हैं हम तीनों के कंपैरेटिवली।
अच्छा। अच्छा, ये दोनों आपको ज़्यादा इरिटेट करते हैं, तो तुम इनको पिटती उटती नहीं है?
हाँ, दोनों। ये भी मेरे को उल्टा बोल देते हैं।
अच्छा, लास्ट टाइम तुम कब पिटी थी इसको?
अभी थोड़ा टाइम पहले।
अभी पिटी थी? लात खा लेता है भाई?
हाँ।
हैं?
हाँ खाना ही पड़ेगा, बड़ी हैं तो मार सकती है, हम नहीं मार सकते।
अच्छा अच्छा, वेरी गुड। तो ये चीज़ें हैं, बड़ी हैं, मार सकते हैं, हम नहीं मार सकते हैं, है ना? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। और आप देख सकते हैं भाई बहन में तकरार भी है, प्यार भी है, एक दूसरे का केयर भी करते हैं, है ना? तो ये होता है जो फैमिली का जो वैल्यू होता है वो यही होता है। तो मुझे लगता है कि आप लोगों ने जो कुछ भी यहाँ से देखा होगा, जो कुछ भी अगर अच्छा लगे और इम्प्लीमेंट करने लायक हो, ज़रूर इम्प्लीमेंट कीजिए। आज भर इतना ही, thank you.